भक्तिरसामृतसिन्धु। भगवान कृष्ण की विशेषता है, भगवान कृष्ण के गुण गुणों का वर्णन कर रहे हैं। और कल मैंने पढ़ा था सुशोभित, I think एक ही पढ़ा था, सुशोभित,
दो पढ़े।
दो पढ़े थे, हाँ ओके। सुशोभित और मधुर, ये दो क्वालिटीज पढ़ी थी भगवान की। अब मैं आगे पढ़ रहा हूँ। भगवान का एक गुण है विलासी। रूपा गोस्वामी लिख रहे हैं विलासी कौन होता है? जो पुरुष सदैव प्रसन्न रहता है और हंसकर बोलने का आदी होता है वह विलासी कहा जाता है। इंटरेस्टिंग है, भगवान कृष्ण हमेशा खुश रहते हैं। कृष्ण भगवान के एक नाम भी है आत्माराम, सुना है शास्त्र में लिखा आत्माराम। जो आत्माराम का मतलब जो अपने में रमन करते हैं, एक मतलब ये है जो अपने में रमन करते हैं। कृष्ण भगवान को किसी की ज़रूरत नहीं है आनंद प्राप्त करने के लिए, वो सेल्फ जनरेटेड हैप्पीनेस है, स्वयं स्वयं प्रकट आनंद है भगवान में, और इसलिए वो हमेशा प्रसन्न रहते और हंसकर बोलने के आदी हैं। इंटरेस्टिंग। सो, इसमें एग्जाम्पल दे रहे हैं रूपा गोस्वामी। यह विशेषता कृष्ण में तब देखी गई जब वह राजा कंस के यज्ञ स्थल में प्रकट हुए थे। कंस ने बुलाया था कृष्ण बलराम को अक्रूर जी को भेजकर कि आप लोग, कि अक्रूर जी को बोला था कि आप कंस कृष्ण बलराम को लेके आइए और हम यज्ञ करने के छल में कृष्ण बलराम का मलयुद्ध कराएंगे और उनको मरवा देंगे। That was his idea. Question ये उठता है कि कंस आ, कंस तो इतनी पास था मथुरा में, वृंदावन कौन सी दूर है? आज भी आप अगर आप टांगे पे जाओगे तो आपको आधा घंटा लगेगा मैक्सिमम मथुरा से वृंदावन पहुंचने में। सो, कंस आराम से आ सकता था कृष्ण को मारने, बट एक्चुअली कंस खुद बहुत डरा हुआ था। कंस ने जितने भी असुर भेजे, पूतना, तृणावर्त, अघासुर, बकासुर, सबको कृष्ण भगवान ने बहुत आसानी से मार दिया। तो एक्चुअली कंस डर गया था क्योंकि उसको लग रहा था कि वेल, ये बच्चा इतना पावरफुल है कि मेरे इतने सारे पावरफुल दोस्तों को और असुरों को उसने इस तरह मार डाला जिस तरह एक हाथी गेंद के साथ खेलता है, नो एफर्ट्स। तो कंस को खुद डर लग रहा था वृंदावन जाने में, इसलिए कंस ने सोचा कि मैं यहाँ पे बुलाऊंगा अपने यहाँ और यहाँ पे मेरी सारी फोर्स है और जो भी है, और उनको छल से मार डालूंगा। तो कृष्ण भगवान कृष्ण बलराम को पता था अक्रूर जी, अक्रूर जी ने पहले ही बता दिया था कृष्ण बलराम को कि ये प्लान है कंस का, आप प्लीज़ आप प्लीज़ वहाँ पे चलिए और उसका वध कीजिए। अक्रूर जी अक्रूर जी जानते थे कृष्ण बलराम भगवान है, उनका मेंटल सेटअप अलग था। व्रजवासी बहुत दुखी थे जब अक्रूर जी लेके गए, और नंद बाबा ये भी कह रहे थे कि इतने छोटे बच्चे हैं। I think Krishna Balram की एज क्या थी उस टाइम?
Eleven.
हाँ, मतलब around eleven, ten eleven years. तो उन्होंने कहा अभी तो बच्चे हैं, अब ये कहाँ लेके जा रहे हैं आप अक्रूर जी? मगर अक्रूर जी को पता था कि बच्चे नहीं हैं, ये तो स्वयं विष्णु हैं, स्वयं भगवान है। तो बट एनीवे अक्रूर जी लेके चले गए। और जीवा गोस्वामी ये भी लिख रहे हैं कि अक्रूर जी जब लेके गए कृष्ण बलराम को तो सारे व्रजवासियों को बहुत दुख हुआ कि लेके चले गए ना उनसे दूर। वो तो चलो कोई प्रॉब्लम नहीं थी, मगर अक्रूर जी ने व्रजवासियों को कंसोल नहीं किया। कंसोल कैसे कहते हैं?
आश्वासन, सांत्वना।
सांत्वना नहीं दी। यशोदानंद बाबा को थोड़ी बहुत दी थी, गोपियों को नहीं दी उन्होंने। ना उन्होंने सखाओं को दी, ना गाय गायों को दी जिनसे कृष्णा बिछड़ रहे थे। इस बात का अक्रूर जी को अपराध लग गया था, इस बात का अपराध लगा था। और इसलिए आपको पता है कि बाद में जाकर जब कृष्णा द्वारका में चले गए तो अक्रूर जी को भगवान कृष्ण से बिछड़ना पड़ा इस अपराध के कारण, क्योंकि उन्होंने भगवान को अलग किया था तो उनको भी भगवान से अलग होना पड़ा। आ, वो जो पूरा इंसिडेंट था आपका शमंतक मणि वो चोरी हो गया था, तो उसका इल्ज़ाम उसका इल्ज़ाम फिर कृष्ण भगवान पे लग गया और उसका इल्ज़ाम अक्रूर जी पे भी आ गया कि इन्होंने शमंतक मणि चोरी की है, सत्राजीत का मर्डर कराया है। बहुत ज़्यादा कॉम्प्लेक्स सिचुएशन <laughs> हो गई थी, मर्डर्स हो गए, चोरी हो गई, किडनैपिंग हो गई, सारा इल्ज़ाम कृष्ण भगवान अक्रूर पे। अक्रूर अक्रूर ने कहा भैया यहाँ तो आप सेफ नहीं है। अक्रूर जी वहाँ से चले गए बनारस, काशी, और वहाँ पे रहे काफ़ी टाइम तक। तो उनको भगवान से अलग होना पड़ा क्योंकि व्रजवासियों के प्रति अपराध हो गया। सो एनीवे अक्रूर जी लेके गए कृष्ण बलराम को यज्ञ स्थल में, और जब कंस के यज्ञ स्थल में कृष्ण भगवान प्रकट हुए तो ऐसा वर्णन आता है कि राजीव नयन कृष्ण मल्लों के बीच अविनीत हुए बिना प्रविष्ट हुए। हिंदी थोड़ी मतलब ऐसा वर्णन आता है कि कृष्ण भगवान जब यज्ञ स्थल में प्रवेश किए तो वहाँ पे मल्ल खड़े थे, चानूर और मुष्टिक, मतलब one of the best wrestlers पूरे वर्ल्ड के, और उनके साथ उनके भाई भाई भी थे, चानूर मुष्टिक के, उनके और भी ब्रदर्स थे, सारे सब लोग खड़े हुए थे। मगर कृष्ण भगवान वहाँ पे प्रकट हुए बिना दीनता के, पूरे साहस के साथ। एक्चुअली मल्लो, सुखदेव गोस्वामी कहते हैं मल्लो जब कृष्ण भगवान अंदर आए यज्ञ स्थल में, मल्लों को प्रतीत हुआ कि ये तो साक्षात भय प्रकट हो गया है। They were very afraid. दस साल के बच्चे को देखकर उनका हृदय कांप गया।
कृष्ण भगवान की विशेषता है, वो आप जैसे कृष्ण को देखोगे वैसे दिखाई देंगे। ये भगवान की विशेषता है, वो आप पे डिपेंड करता है आप कैसे देखना चाहते हो। नंद बाबा यशोदा माँ कृष्ण को बच्चे के रूप में देखते हैं तो बच्चे के रूप में दिखाई देते हैं। गोपियाँ उनको आ, उनको अपने प्रेमी के रूप में देख देख देखना आते तो प्रेमी के रूप में दिखाई दे। कंस कंस को कंस को कृष्ण से डर था कि वो मुझे मार देंगे, तो कृष्णा कंस को मृत्यु के रूप में दिखाई दिए। मल्लों को मल्लों को डर था, तो मल्लों ने सोचा कि मुझे हमें कृष्ण से लड़ना पड़ेगा, और बहुत कुछ सुना हुआ था कृष्ण के बारे में। एक्चुअली अभी अभी न्यूज़ आई थी पाँच मिनट पहले कि कृष्ण ने कुवलयापीड़ को मार दिया। गेट पे खड़ा गया था कंस ने, जैसे ही कृष्ण एंटर करेंगे तो कुवलयापीड़ ऐसा हाथी था कि उसके पास उसके पास क्या कैसे था, आ, उसके पास दस हजार देवताओं, मतलब दस हजार इंद्र से लड़ाई कर सकता था, इतना बल था कुवलयापीड़ में। कोई ऑर्डिनरी हाथी नहीं था कुवलयापीड़। इंद्र और इंद्र वरुण सब स्वर्ग के देवता डरते थे कुवलयापीड़ से। वो हाथी नहीं था, असुर था हाथी के शेप में। Now that was one point. So और कंस इतना पावरफुल था कि कंस ने कुवलयापीड़ को सूंड से पकड़ के खींच के अपने मथुरा ले आया। कंस भी कोई छोटा मोटा बच्चा नहीं था। मैं कृष्णा सबसे पावरफुल। कृष्ण भगवान ने कुवलयापीड़ का दांत पकड़ा, वो निकाला और उसी से कुवलयापीड़ को मारा और अंदर एंटर किए। तो चाणूर मुष्टि को पता लग गया कि कुवलयापीड़ को मार दिया। वो बहुत डरे हुए थे, तो उनको कृष्णा साक्षात भय के रूप में दिखाई दी। योगियों को कृष्णा साक्षात परम योगी दिखाई दिए, ज्ञानियों को परम ज्ञानी दिखाई दिए। ऑर्डिनरी लोगों को जो वहाँ पे बैठे थे, मथुरावासियों को कृष्णा एक हीरो दिखाई दिए। तो सबको अलग अलग दिखाई दे रहे हैं अपने हिसाब से। सुखदेव गोस्वामी मेंशन कर रहे हैं और वहाँ पर फिर Srila Prabhupada लिख रहे हैं कि आपकी जैसी भावना होगी वैसे ही भगवान दिखाई देंगे। बस अगर आप सोच रहे हो कृष्णा ऑर्डिनरी है तो ऑर्डिनरी दिखाई देने लगेंगे। सो भगवान यहाँ पर मल्लों को साक्षात भय के रूप में दिखाई दिए और दृढ़ता से उन पर दृष्टि फेरी। कृष्ण भगवान ने दृढ़ता से उन पर दृष्टि फेरी और उन सबों को ऐसे प्रतीत हुआ मानो कोई हाथी किन्हीं पौधों पर प्रहार कर रहा है। भगवान के देखने से ही वो डर गए। यहाँ तक कि उनसे बातें करके करते समय एक्चुअली भगवान गए तो सबने कहा ठीक है आपको इनसे लड़ना पड़ेगा। कृष्ण बलराम यहाँ आते चाणूर मुष्टिक के यहाँ, तो कृष्ण भगवान उनसे बातें कर, करते समय मुस्कुरा मुस्कुरा रहे थे। यही क्वालिटी है ना, विलासी।
कृष्ण सोच रहे थे इन बच्चों से, कीड़ों से लड़ना पड़ेगा, <laughs> मतलब कोई मैच ही नहीं है कृष्ण का और मुष्टिक का है। और इस तरह वह वीरतापूर्वक मल्लयुद्ध के रंगमंच पर खड़े हो गए। पॉइंट ये है कि कृष्ण भगवान के बारे में क्या बोला है सुखदेव गोस्वामी ने, यद बिभेति स्वयं भयम, जिनसे स्वयं भय डरता है वो किससे कैसे डरेंगे। तो मल चाणूर मुष्टिक के सामने बलराम जी ने बोला भी कृष्ण भगवान को, एक्चुअली ये जो ये जो मलयुद्ध की लीला हर कल्प में होती रहती है, है नहीं, अभी इस ब्रह्मांड में कसी उस ब्रह्मांड में। तो जीवा गोस्वामी लिख रहे हैं कि एक पिछले कल्प में जब कृष्ण बलराम की फाइट हुई चाणूर मुष्टिक से, तो सारे के सारे सखा भी आ गए थे वहाँ। मधुमंगल आ गया, रेडी हो गए लड़ने के लिए, कृष्ण भगवान ने अपना बांध लिया, सर्वे भी बांध लिया। तो वहाँ पे मधुमंगल आ गया, सुबल आ गया, श्रीधाम आ गया। तो मधुमंगल ने बोला कृष्ण आप हटो, मैं इनसे लड़ाई करूँगा, ये तो बच्चे हैं। और सुबल ने कहा सुबल सुबल ने कहा कि कृष्णा मैं तो तुम्हें आसानी से हरा देता हूँ वृंदावन में, तुम तो अभी बच्चे हो, अब तो अब मेरी शक्ति देखो मैं क्या करता हूँ इनका हाल। तो ये सब सुन सुन के कृष्णा हंस रहे थे कि ये तो बहुत ब्रज में तो हम खेल रहे थे, यहाँ पे तो असली लड़ाई हो रही है। And it was a chaos. Krishna Balram ji ने बलराम जी ने कहा कृष्णा से, कृष्णा इनसे लड़ना क्या है, इनको एक बस ऐसी बस एक घुसा मारो दोनों के दोनों मर जाएंगे। कृष्ण ने कहा नहीं नहीं ऐसा नहीं होता, थोड़ा मज़ा लेने दो, थोड़ा हम फाइट वाइट करेंगे, मज़ा आएगा, तब जाके इनको मारेंगे। कृष्ण ने कहा मैं चाणूर को हैंडल करूँगा। बलराम जी से कहा कि आप लोग मुष्ट मुष्टिका मुष्टिका उसको हैंडल करना, हम थोड़ा खेलेंगे, मज़ा आएगा, हमारे फ्रेंड्स को भी मज़ा आएगा, और फिर उनको मार देंगे हम। सो, विलासी भगवान बड़े बड़े काम विलास के रूप में करते हैं। विलास मतलब प्ले। भगवान के लिए सृष्टि भी एक विलास है। सृष्टि की रचना इतनी कॉम्प्लेक्स सृष्टि है। ब्रह्मा जी खुद कह रहे हैं भागवतम में टेंथ कैंटो में कि जानंत एव जानंत वा किम में बहुकत्य में कृतम। ब्रह्मा जी कह रहे हैं कि जो लोग कहते हैं सृष्टि समझ लेंगे वो कहने कहते रहे सृष्टि समझ लेंगे। जहाँ तक मेरा बात मेरी बात है, मैं जो सृष्टि करता हूँ मुझे आज तक समझ नहीं आया सृष्टि कितनी कॉम्प्लेक्स है, मैंने खुद ही बनाई है। और कृष्ण भगवान के लिए क्या है, लीला अनुकृतो स्यात्। कृष्ण भगवान के लिए सृष्टि बनाना एक केवल लीला है, केवल खेल है। जैसे बच्चा समुद्र के तट पे मिट्टी से बना देता है घर और फिर तोड़ देता है, भगवान के लिए एग्जैक्टली वही है। पूरी सृष्टि बना दी और प्रलय के समय चलो भैया एक हाथ फेरा खत्म, फिर दोबारा बनाई, फिर हाथ फेरा खत्म। इसलिए कृष्ण को विलासी कहते हैं। He is always in a playful mood. इस नाम, इस क्वालिटी पे रूपा गोस्वामी ने एक ड्रामा लिखा है जिसका नाम है विदग्ध माधव। रूपा गोस्वामी की रचना है विदग्ध माधव। विदग्ध मतलब होता है क्लेवर, प्लेफुल, नॉटी।
कृष्ण भगवान के एक ये क्वालिटीज़ हैं, बहुत नॉटी हैं, बहुत प्लेफुल हैं, खेलते हैं, कभी कभी अपने भक्तों के साथ भी खेलते हैं। मतलब खेलने का एक नेगेटिव सेंस भी होता है, हमारे साथ भी खेलते हैं। कैसे खेलते हैं? कभी कभी हम लोगों को माया में डाल देते हैं, कभी कभी हम लोगों को पनिशमेंट देते हैं, कभी कभी प्रेम करते हैं, कभी कभी ऐसा करेंगे कि मैं तुमसे गुस्सा हो गया। भगवान बहुत कुछ करते हैं और उसी उसी को कहते हैं रस। रस मतलब होता है जब किसी रिलेशनशिप में जो दो व्यक्ति हैं वो अलग अलग एक्टिविटीज़ करें, तभी मज़ा आता है ना। भी आपसे कोई प्रेम करता है, वो कभी आपसे बात करे, कभी बात ना करे, कभी खेले, ऑफ कोर्स तभी तो मज़ा आएगा रिलेशनशिप में। कृष्ण भगवान भी ऐसे ही हैं, उसको बोलते हैं रस। तो ये विलासी क्वालिटी बहुत इंटरेस्टिंग है, क्योंकि सृष्टि में, भगवान के धाम में, भक्तों से इंटरेक्शन में ये क्वालिटी बार बार आती है भगवान की, कि भगवान बहुत प्ले प्लेफुल समझते हो ना, प्लेफुल प्लेफुल हिंदी में कैसे कहेंगे?
मतलब खेल खेल।
मतलब नटखट समझते हो? हाँ, मतलब ऐसे ही है, बस यही समझ लो। चाहे बड़े हो जाएं, चाहे छोटे हैं, चाहे कोई भी लीला है, बस सीरियस नहीं है। जैसे राम भगवान बहुत सीरियस रहते हैं, नहीं? अगर मैं बोलूँ कि राम भगवान नटखट है तो कुछ सेट नहीं होगा माइंड में, आप उसको हैंडल नहीं कर पाओगे, आपको ये क्या होता है, क्योंकि राम भगवान एक बहुत सीरियस मूड में, गंभीर मूड में है। राम का नाम है को राम का नाम है कोदंड, सुना है? भगवान के हाथ में धनुष बाण है और वेरी सीरियस, बहुत धीर गंभीर। राम का गुण है धीर गंभीर, सेंस कंट्रोल्ड, सीरियस। आप कभी भी राम भगवान को नहीं देखोगे कि वो खेल रहे हैं नटखटों की तरह, मतलब इमेजिन भी नहीं कर सकते। नहीं, राम भगवान चित्रकूट में सीता माँ के साथ हैं और वहाँ पे फुटबॉल खेल रहे हैं लक्ष्मण जी के साथ, <laughs> ऐसा कभी नहीं है। मतलब ये तो क्रेजी आइडिया है, ये तो आप सोच भी नहीं सकते हैं जो रामायण जानता है, डजेंट हैपन। बट अगर आपको कृष्ण भगवान फुटबॉल नहीं खेल रहे अपने सखाओं के साथ, वो भी अजीब सा लगता है। कृष्ण भगवान हमेशा खेलते रहते हैं। सो ये दो एक अपोजिट एक्सट्रीम्स हैं, ये जो दो अवतार हुए हैं, राम और कृष्ण। इसलिए कृष्ण भगवान की क्वालिटी विलासी है, राम की नहीं है। आप राम के गुणों में पढ़ोगे विलासी नहीं है, वहाँ गंभीर है, इसके उल्टा। Okay, so that's one quality. Another भगवान की दूसरी क्वालिटी है विश्वसनीय।
कृष्णा विश्वास के पात्र है। कृष्णा जो प्रॉमिस करते हैं वो हमेशा करेंगे। गीता में प्रॉमिस किया है ना मैं भक्ता, मेरे भक्त का कभी नाश नहीं होगा। और इसी प्रॉमिस से ही एक डिवोटी अपना जीवन जीता है। इसको सिक्योरिटी है ना, भगवान ने खुद कहा है मेरे भक्त का नाश नहीं होगा। और इस कॉन्फिडेंस से, रक्षिष्यति इति विश्वासों से एक डिवोटी अपना जीवन जी जाता है। भगवान अपना प्रॉमिस कभी नहीं तोड़ेंगे। विश्वसनीय, एक्चुअली विश्वनाथ ठाकुर ये भी लिख रहे हैं, आप सोचोगे ठीक है भगवान कह रहे हैं मेरे भक्त का नाश नहीं होगा, ये उन भक्तों के लिए जो कि महान भक्त हैं, ऐसा सोच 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 सकते हैं हम। बट सारे आचार्य लिख रहे हैं नहीं, ये भगवान ने जब भक्तों की बात की है तो भगवान सारे भक्तों की बात कर रहे हैं, चाहे नए हो चाहे पुराने हो, चाहे पहले दिन ही उन्होंने भक्ति शुरू की हो, अगर सिंसियरली की है तो भगवान कह रहे हैं उसका नाश नहीं होगा, मैं उसकी प्रोटेक्शन दूंगा, अगर उसकी भक्ति में कोई खोट नहीं है तो। इसलिए कृष्ण को विश्वसनीय कहते हैं। उसका एग्जाम्पल दे रहे हैं रूपा गोस्वामी, जो व्यक्ति सभी परिस्थितियों में विश्वास पात्र बना रहता है वह विश्वसनीय है। Beautiful definition. हम आप विश्वसनीय हो सकते हो नॉर्मल सर्कमस्टांसेस में, मगर सारी परिस्थितियों में जो विश्वसनीय बना रहता है वो विश्वास पात्र है। आप पे चाहे कितनी मतलब मतलब आपने किसी को विश्वास दिलाया कि मैं तुम्हारी हेल्प करूंगा सपोज, और सपोज आप आ, आपके घर में चोरी हो गई और आप लुट गए और आ, सड़क पे आ गए, मगर आपने विश्वास दिलाया उसको कि मैं तेरी हेल्प करूंगा जब भी पैसे की कमी होगी, वो आपके पास आ गया, तो क्या करोगे? हो गया मेरे पास ही पैसे नहीं है, मैं कैसे हेल्प करूं? तो भगवान ऐसे नहीं है। भगवान ने जो विश्वास दे दिया वो होगा, मतलब कृष्णा बैकआउट नहीं करेंगे। नहीं, हम हमारा हम हम हमारा हम किसी को विश्वास देते हैं तो वो कभी ना कभी किसी भी परिस्थिति में टूट सकता है। भगवान विश्वसनीय पात्र हैं, किसी भी परिस्थिति में विश्वास पात्र बना रहता है, वह विश्वसनीय। इस संबंध में श्री रूपा गोस्वामी कहते हैं कि असुरों को भी कृष्ण पर विश्वास था। That's quite interesting. असुरों को भी कृष्ण पर विश्वास था, तो किस बात का विश्वास था?
कि अगर हम देवताओं को तंग नहीं करेंगे तो कृष्णा हमें नहीं मारेंगे, बिना मतलब के हमें तंग नहीं करेंगे, मतलब हमें
असुरों को विश्वास था कि अगर हम कुछ उल्टा पुल्टा नहीं करते तो कृष्ण हमें नहीं मारेंगे। असुरों को यह भी विश्वास था कि अगर हम करोड़ों लोगों को मार दें और मारने के बाद कृष्ण की शरण ले लें तो वो छोड़ देंगे। <laughs> कृष्ण ने खुद कहा है जो मेरी शरण लेगा मैं उसको मैं उसकी रक्षा करूंगा। तो असुर असुर एक्चुअली भगवान से बिना डरे बस मारते काटते थे। उनको इतना उनको डर भी था मगर डर नहीं भी था, क्योंकि उन, उनको पता था कि एकदम से कृष्ण की शरण ले लेंगे, हम बच जाएंगे। इनफैक्ट श्रीमद् भागवतम भी ऐसी शुरू होती है। कली को भी पता था कि परीक्षित की मैं शरण लूंगा तो बच जाऊंगा, क्योंकि परीक्षित भगवान के डिवोटी हैं, और कली ने तो इतना फर्स्ट कैंटो में आता है, इतना सारे पाप कर बढ़ा दिए, सब बढ़ा दिए। परीक्षित महाराज कली के सामने ही आ गए, वो मारने के लिए तलवार निकाली, पर कली ने शरण ले ली। परीक्षित ने कहा अब तो मैं तुम्हें मार नहीं सकता। इसको धर्म कहते हैं। आप कहोगे यार मार क्यों नहीं सकते, एक मारो का गला काट दो काम खत्म हो गया, क्या एक्टिंग कर रहा है? <laughs> नहीं, एक्टिंग ही तो कर रहा है कली, शरण ले लूंगा, ये कर लूंगा, हम मार देंगे। मगर भगवान और भगवान के डिवोटीज और महान लोग ऐसे नहीं हैं, वो धर्म पालन करते हैं और धर्म सिखाता है अगर आपकी किसी ने शरण ली आप उसको मार नहीं सकते, वो धर्म हो जाएगा, चाहे फिर उसमें कितनी प्रॉब्लम आए, चाहे वो आपका कितना ही दुश्मन क्यों ना हो। द्रोणाचार्य के पास ये आया तो था, कौन था? धृष्टद्युम्न। धृष्टद्युम्न पता है ना, ये द्रौपदी का भाई धृष्टद्युम्न का प्राकट्य हुआ था द्रोणाचार्य को मारने के लिए यज्ञ से, और ये इतना पागल है द्रोणाचार्य से सीखने चला गया कि मुझे शस्त्र विद्या सिखाओ।
हम्म। द्रौपदी का भाई।
द्रोणा अश्वत्थामा ने बोला भी कि अश्वत्थामा के पापा है ना द्रोणाचार्य, तो उन्होंने बोला डैडी आप क्या कर रहे हो, <laughs> आपका दिमाग खराब हो गया। हमें सबको पता है कि धृष्टद्युम्न का जन्म ही हुआ है आपको मारने के लिए और आप इसी को सिखा रहे हो। द्रोणाचार्य ने कहा मैं कुछ नहीं कर सकता, ये धर्म है। अगर शिक्षक के पास कोई शिष्य आए कि मुझे आप सिखाइए विद्या, और वो योग्य भी है, तो उसको मना नहीं कर सकते। उन्होंने कहा मुझे सिखाना पड़ेगा। ये इस तरह के लोग थे पहले, मतलब इस तरह के लोग जी रहे थे धरती पे, और हम इसको मूर्खता समझेंगे नहीं, मूर्खता ही समझेंगे। मान लीजिए, मतलब मान लीजिए गोकुल को मारने के लिए एक मैंने हायर कर लिया, एक सुपारी दे दी भाई इसको मारना है, और वो आ गया गोकुल के पास ही, मुझे मृदंग सिखा दो। <laughs> इसको पता भी है कि मुझे मारेगा दस दिन बाद गोली, सिखाओगे आप? इम्पॉसिबल है। द्रोणाचार्य ने यही किया, उसको शस्त्र विद्या सिखा दी धृष्टद्युम्न को। क्यों सिखाई? वो पागल थे, वो क्रैक थे, आप तो हंड्रेड परसेंट कहोगे क्रैक थे, मगर वो धर्म का पालन करते। इसको कहते हैं महाभारत। तभी व्यासदेव ने कहा है जो महाभारत पढ़ेगा वो मुझे पता नहीं कि भक्त बनेगा या नहीं बनेगा, वो तो भक्ति करने के लिए तो पिछले जन्मों का पुण्य भी चाहिए, मगर ये मैं निश्चित रूप से कह सकता हूँ कि वो इंसान ज़रूर बन जाएगा।
मनुष्य, और मनुष्य का सबसे बड़ा गुण है कि जो धर्म पालन करता है, क्योंकि धर्म पालन करने के लिए माइंड पे कंट्रोल चाहिए। नहीं, कंट्रोल ही तो चाहिए कि आप उसको सिखा रहे हो जो आपको मार देगा। आपको सिखाना भी है, प्रेम से सिखाना है, और आपको पता है सीख के मुझे मारेगा, मेरा गला काटेगा। ट्रेमेंडस माइंड कंट्रोल चाहिए, वरना अगर आपके हाथ हो जाए आपके तो पागल ही हो जाओ, आप तो इरिटेट ही हो जाओ, ये क्या हो रहा है ये, आप नहीं कर सकते ऐसा। मतलब हमारे साथ कोई कुछ कर देता है हम तो द्वेष से पागल हो जाते हैं, उसके अगेंस्ट पूरी लाइफ उसके अगेंस्ट जहर उगलेंगे, एंटी करेंगे, आउट ऑफ कंट्रोल होता है आदमी। मुझे कितना ही सोच ले, जब सामने आता है वो तो मतलब मैंने तो बहुत केसेस देख लिए, माइंड पे कंट्रोल नहीं रहता उनका, चाहे कितनी फिलोसफी हो चाहे कुछ भी हो। बट ये लोग तभी तो एक्स्ट्राऑर्डिनरी, तभी तो भगवान की लीला में पार्टिसिपेट कर रहे हैं। भगवान की लीला में है ना महाभारत में सब लोग, ये सब महान लोग हैं, द्रोणाचार्य और अर्जुन, पांडव, भीष्म पितामह, क्योंकि ये लोग वो शिखंडी आ गए भीष्म के सामने। नहीं, भीष्म ने कहा मैं नहीं तीर चलाऊंगा क्योंकि ये स्त्री है। एक्चुअली उस टाइम में शिखंडी कौन थी?
लड़की थी वो। अम, अंबिका।
नहीं नहीं, शिखंडी आदमी था, वो लड़की ही लड़, लड़का बनी थी, है नहीं? अंबा, अंबिका और अंबालिका, ये कौन थी? है कौन थी ये?
ये तीन बहनें थी।
अंबा थी, अंबिका थी, उसमें से कोई एक थी। तो उसने शपथ ली थी मैं भीष्म को मारूंगी। अब प्रॉब्लम यह है कि भीष्म पितामह अमर है, वो इच्छा मृत्यु का वरदान है, आ, क्योंकि क्योंकि वो क्योंकि वो भीष्म पितामह से एक्चुअली भीष्म पितामह मतलब कुछ गड़बड़ हो गई, आपको पता है ना स्टोरी सारी, गड़बड़ हो गई थी।
हम्म हम्म हम्म।
वो भीष्म पितामह किडनैप करके ले आए थे इनको अपने भाई से शादी कराने के लिए। इसका पहले चक्कर चल रहा था, किससे चल रहा था, कौन था वो? ए, ए, तो एस से नाम था कोई, कोई राजा था, कोई शाल था, कौन था, कौन नहीं ना, कोई
नहीं, शाल नहीं था।
एस से कुछ नाम था। तो उससे चक्कर चल रहा था, तो उसने कहा कि आप मुझे पकड़ के ले आए अपने भाई से शादी करने के लिए, मेरा तो प्रेम चल रहा है वहाँ। तो भीष्म पितामह ने कहा क्या करें, तो उसने कहा मुझे वापस भेज दो, मैं नहीं रह पाऊंगी यहाँ। तो उन्होंने कहा ठीक है जाओ। जब वो वहाँ पे गई तो उसने कहा कि भैया मैं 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 छीना हुआ, क्या कहते हैं उसको, हाँ मतलब
उसने भी किया। छोड़ी हुई छोड़ी हुई वस्तु नहीं लेती।
हाँ मतलब हाँ मतलब शिकार की हुई वस्तु को बात वापस उसमें मुंह नहीं लगाता मैं। <laughs> वो तो पागल हो गई। वो भीष्म पितामह के पास गई, उन्होंने कहा भैया वहाँ तो ऐसा हो गया, अब आपको अब आप मेरी शादी करा दो अपने भाई से। तो उन्होंने कहा अब तो हो ही नहीं सकती, अब तो सब सेटल हो गया है, और तुम वहाँ पे भी चली गई अपनी मर्ज़ी से, अब तो तुम दूषित हो चुकी हो, तुमने उससे बात कर ली, तो मैं कुछ नहीं कर सकता। तो फिर उसने कहा कि अब वो पागल हो गई, उसने कहा कि अब आप मुझे शादी करोगे।
अब औरतों के दिमाग का तो पता ही नहीं रहता ना कुछ, <laughs> वो उसके दिमाग में आ गया अब मैं तुमसे शादी करूँगी। भीष्म पितामह ने कहा तुम पागल हो गए, मैंने तो शपथ ली है। तो वो पागल हो गए। तो वो भीष्म पितामह के गुरु के पास चली गई, परशुराम जी के पास, कि अब आप इसको उनको भीष्म पितामह को बोलिए मेरी शादी करें, मेरे मैं तो बीच में लटक गई, ना घर जा सकती हूँ ना यहाँ जा सकती हूँ, मैं क्या करूँगी। परशुराम जी परशुराम जी को पता था गलत है, ये पागल औरत है, साइको है, साइको थी ऑफ कोर्स, <laughs> मतलब पागलों वाली हरकतें कर रही है। मगर परशुराम जी ने सोचा ठीक है मैं भीष्म को समझाऊंगा और वो शादी तो करेंगे नहीं, तो मेरे मेरा युद्ध होगा उनके साथ और भीष्म मुझे हरा देगा। परशुराम जी को पता था, भीष्म पे बहुत कॉन्फिडेंस था, उनके स्ट्रेंथ पे, और इस तरह से भीष्म पितामह की, की का यश पूरे पृथ्वी पे फैल जाएगा। इसलिए परशुराम जी ने इसकी बात मान के और वो चले गए भीष्म को समझाने। उनको पता था ये सब होगा, और ऑफकोर्स भीष्म पितामह ने हरा ही दिया परशुराम जी को, और फेमस हो गए, ये पागल हो गई। तो इसने शपथ ली मैं तुम्हें मार के रहूँगी। भीष्म पितामह ने कहा तू मुझे मार नहीं सकती क्योंकि इच्छा मृत्यु वरदान है, कुछ हो ही नहीं सकता। तो वो आठ सौ साल जिए। भीष्म पितामह की उम्र कितनी थी? मतलब युद्ध में बाण लगने से पहले आठ सौ साल थी। तो आठ सौ साल वो जिंदा रही और तपस्या करती रही। सॉरी, तो तो फर्स्ट तो पहले छह सौ साल करती रही वो तपस्या, और तपस्या करती रही करती रही करती रही करती रही, खाना पीना छोड़ दिया उसने। तो खाना पीना खाना पीना सोना भी छोड़ दिया। तो तो महाभारत में लिखा है अगर कोई खाना पीना और सोना छोड़ देगा वो मरेगा नहीं। हम उल्टा सोचते हैं खाना पीना सोना छोड़ देंगे तो मर जाएंगे, बट I don't know वो कैसे होता है, वो तो असली में मर जाएंगे, बट <laughs> I don't know उसने क्या किया। उसने योग वोग करना शुरू कर दिया, तो वो वो छः सौ साल जी ली। छः सौ साल बाद उसको लगा ये तो प्रोजेक्ट फेल है, क्योंकि तो अब आदमी मर ही नहीं सकता, मैं कुछ नहीं कर सकती, इच्छा मृत्यु वरदान है। तो उसने अपना तो वो अपना किसी जंगल जा रही थी, तो वहाँ पे उसने कहा अब मैं मैं खुद सुसाइड कर लेती हूँ क्योंकि कुछ हो ही नहीं सकता। तो वहाँ पे एक यक्ष आ गया। यक्ष पता है ना?
हम्म।
तो यक्ष में में उनमें जादू होता है। तो उन्होंने इसने यक्ष से कहा कि आप मुझे, यक्ष ने कहा तुम इतनी दुखी क्यों, इतनी तपस्या क्यों कर रही हो, सुसाइड क्यों करने वाली हो? क्योंकि वो जो एरिया था जंगल का वो उस यक्ष के अंडर था। तो उसने कहा भाई तुम मेरी जगह क्यों सुसाइड कर रही है, मेरे घर में मैं बदनाम होऊंगा, तू कहीं और जाके कर ले। <laughs> <laughs> सबको अपनी परवाह है और क्या। महाभारत में दो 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 सेट ऑफ लोग चल रहे हैं। एक सेट ऑफ लोग हैं जिसको अपनी परवाह नहीं है, धर्म पालन कर रहे हैं, दूसरों के लिए त्याग। दूसरे सेट ऑफ लोग बिल्कुल भोगी हैं, अपनी अपनी परवाह, पूरा कॉन्ट्रास्ट है। तो उसने तो उसने कहा मैं कहीं नहीं जा रही, मैं तो यहीं सुसाइड करूँगी। वो अड़ गई। मैंने कहा मैं बहुत दुखी हूँ, अब आप चले जाओ यहाँ से, या आप ही मुझे मार दो, मुझे तो वैसे ही मरना है, मैं नहीं जा रही, आप मुझे डरा क्या रहे हो। तो यक्ष ने कहा ये तो बहुत प्रॉब्लमेटिक सिचुएशन है, सुसाइड कर लेगी मैं बदनाम हो जाऊँगा यहाँ पर। तो उसने कहा ठीक है वरदान मांगो। तब उसने वरदान मांगा कि मुझे वरदान दीजिए कि मैं भीष्म पितामह की मृत्यु बन सकूं। तो यक्ष ने कहा ठीक है, ऐसा है, उसका एक ही तरीका है कि मैं तुझे पुरुष बना देता हूँ। एक्चुअली हाँ, तो पुरुष बना देता हूँ। तो वो स्त्री थी मगर उसको पुरुष में कन्वर्ट कर दिया। तो अंदर से स्त्री थी, बाहर से पुरुष थी, इस प्रकार का उसका मतलब था संभाव। अं, अंदर से स्त्री, स्त्री की मेंटालिटी थी, पुरुष शरीर आ गया उसका। तो उसने कहा ठीक है अब तू जाके लड़ाई कर ले भीष्म से और उसको मार सकती है। तो क्योंकि स्त्री युद्ध में नहीं जा सकती ना, और भीष्म पितामह स्त्री से लड़ेंगे नहीं, तो उन्होंने कहा अब ठीक है पुरुष बन गई, अब ठीक है बहुत अच्छा है। और उसने उसको बहुत ज़्यादा पावर्स भी दे दी यक्ष ने शिखंडी को, एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी पावर्स और दिव्य अस्त्र दे दिए। उसने कहा ठीक है अब तू रेडी। शिखंडी ने कहा thank you. तो शिखंडी आई वहाँ, अर्जुन मतलब भीष्म पितामह ने खुद ने बताया मुझे मारने का तरीका क्या है, you know that. भगवान कृष्ण ने बोला था अर्जुन, अर्जुन जाके पूछो भीष्म पितामह से उनको मार, तुम्हें मारे कैसे। बड़ी अजीब अजीब बातें हो रही है <laughs> महाभारत में। तो अर्जुन गया, अर्जुन ने प्रणाम किया भीष्म पितामह को। भीष्म पितामह ने क्या मांगना है? तो अर्जुन ने कहा मुझे आप बताइए आप मरेंगे कैसे। ऐसे ऐसा ऐसा ऐसी मूवी आज तक ना बनी है और ना बनेगी। ऐसा ड्रामा कहीं होता है किसी मूवी में, ऐसा कभी नहीं देखा होगा। इससे मैंने कहा ठीक है तुम जो मांग रहे हो मुझे तुम्हें देना पड़ेगा क्योंकि तुम मेरे शरणागत हो, तो ठीक है मैं मर सकता हूँ। तो शिखंडी कैसे? तो शिखंडी को लेके आए वो। भीष्म पितामह ने लड़ाई नहीं की शिखंडी से, क्योंकि उन्होंने कहा कि मुझे पता है कि अंदर से स्त्री है। You can imagine, मतलब वैसे तो पुरुष ही सबको पुरुष ही नजर आ रहा है, उन्होंने कहा कि मुझे पता है इस अंदर से स्त्री है, इसलिए मैं स्त्रियों से लड़ता नहीं। इसको कहते हैं संकल्प और धर्म। जो चीज़ जो संकल्प ले लिया उसको तोड़ नहीं सकते लोग, ना तोड़ते हैं।
सो मैं कह रहा था कि इसको बोलते हैं विश्वसनीय पात्र। नहीं, भीष्म पितामह ने विश्वास दिया मैं स्त्री से नहीं लड़ूंगा, नहीं लड़ेंगे। द्रोणाचार्य ने विश्वास दिया कि मैं जो भी मेरी शरण में लेगा शिष्य मैं उसको सिखाऊंगा, उन्होंने सिखाया, चाहे वो उसको मारना ही आ रहा है। और इसीलिए व्यासदेव कह रहे थे कि महाभारत पढ़ के एटलीस्ट तुम्हें धर्म आ जाएगा। सो, Krishna भी ऐसे ही है। आ, असुरों को भी कृष्ण में विश्वास था क्योंकि वे जानते थे कृष्ण अकारण उन पर आक्रमण नहीं करेंगे, इसलिए वे अपने द्वार खुले रखकर श्रद्धा और विश्वास के साथ रहते थे। और देवता लोग असुरों से भयभीत रहते हुए भी आश्वस्त थे कि कृष्ण उनकी रक्षा करेंगे। दोनों तरफ से आश्वासन था। उनको था असुरों को कि भगवान ऐसी अटैक नहीं करेंगे, देवता को था कि भगवान मेरी हमारी रक्षा जरूर करेंगे। अतः खतरे के होते हुए भी वह खेल कूद के कार्यकलापों में मग्न थे असुर लोग। जिन लोगों ने कभी भी वैदिक संस्कारों का पालन नहीं किया था उन्हें भी विश्वास था कृष्ण केवल श्रद्धा एवं भक्ति को मानते हैं। अतएव वे कृष्ण भावनामृत में लगे रहकर समस्त चिंताओं से मुक्त थे। भक्तों को भी विश्वास था कि अगर हम भक्ति करेंगे तो भगवान हमारी रक्षा करेंगे। दूसरे शब्दों में देवताओं से लेकर असभ्य मनुष्य तक सभी लोग भगवान की अहेतु की कृपा पर निर्भर थे। आप देख रहे हो, हम पे विश्वास कुछ लोग करते हैं, कुछ लोग नहीं करते, ऐसा ही है ना। भगवान पे सब विश्वास करते हैं, देवता, असुर, भक्त, ऑर्डिनरी आदमी भी भगवान पे विश्वास करता है कि हम पे कृपा करेंगे भगवान। सो इसलिए कृष्ण भगवान को क्या बोलते हैं? विश्वसनीय पात्र। केवल कृष्ण ही है जिन पे सब विश्वास कर सकते हैं, हम नहीं है। इसलिए इवन Srila Prabhupada ने एक्चुअली गिरिराज महाराज को बोला था। गिरिराज महाराज बड़े परेशान हो गए जुहू में मैनेजमेंट में, तो उन्होंने कहा कि प्रभुपाद जी कोई मेरी सुनता नहीं, आ, मैं बोलता रहता हूँ कोई नहीं सुनता, क्या होगा कैसे होगा, बड़े फ्रस्ट्रेट हो गए। सो प्रभुपाद ने कहा तुम फ्रस्ट्रेट क्यों कर हो रहे हो, ये तो निश्चित है तुम्हारी कुछ लोग सुनेंगे और कुछ लोग नहीं सुनेंगे।
नहीं सुना।
आ, केवल एक ही व्यक्ति है जिसकी सब सुनते हैं, कौन है?
अच्छा।
कृष्णा। क्या तुम कृष्णा हो? <laughs> गिरिराज महाराज सोच में पड़ गए कि क्या ऐसा तो नहीं। मैंने कहा तुम कृष्णा नहीं हो तो फिर तुम ये क्यों सोच के चल रहे हो कि मेरी सब सुनेंगे? अगर तुम ये सोचोगे कि मेरी सब सुनेंगे तो तुम कृष्ण बनने की कोशिश कर रहे हो, तुम असुर हो। गिरिराज महाराज के लिए वो पॉइंट एक बम ब्लास्ट था। वो तो इसलिए बोल बोलने गए थे कि मुझे प्रभुपाद सांत्वना देंगे कुछ, ठीक है कोई नहीं सुन रहा, कोई प्रॉब्लम नहीं है, तुम फिर भी करते रहो, भगवान की सेवा है, खुश रहो। प्रभुपाद ने बिल्कुल उल्टा कर दिया। प्रभुपाद जी ने कहा तुम बेवकूफ़ हो जो सोच रहे हो सब सुनेंगे। इसलिए मैनेजमेंट का पहला रूल ही ये है कि कोई नहीं सुनेगा।
और फिर मैनेजमेंट किया जाता है। जो लोग ये मैनेजमेंट करते हैं सोच के मेरी सब सुनेंगे, वो कुड़ते रहते हैं, वो फ्रस्ट्रेट होते रहते हैं। दस लोगों को बोलते हैं मेरी कोई नहीं सुन रहा, मेरी कोई नहीं सुन रहा, सब पागल हैं। उनका आइडिया, वो वो मैनेजर नहीं है, वो वो ज़ीरो मैनेजर है, क्योंकि वो सोच के चल रहे हैं मेरी सब सुनेंगे और वहाँ पे एरर है। पहला गोल्डन मैनेजमेंट शुरुआत ही यहाँ से होती है, कोई नहीं सुनेगा, और फिर नियम बनाए जाते हैं और फिर मैनेजमेंट किया जाता है। तो उससे फ्रस्ट्रेशन नहीं होता, मैनेजमेंट अच्छा भी होता है, क्योंकि फिर आप पॉलिसीज़ बनाओगे जिससे लोग सुनने के लिए मजबूर हो जाएंगे। तब नियम बनाते हैं ना ऐसे रूल्स कि ऐसे रूल है, ऐसे रूल है, ऐसे रूल है। भाई आपको पता है कि आपने आपको प्रसाद बनाना है और बांटना है, तो आपको ये नहीं सोचना चाहिए चल के मैनेजमेंट में कि मैं इन दोनों को बोल दूंगा और ये प्रसाद बना देंगे और अपनी ड्यूटी कर लेंगे, ठीक है, ऐसा नहीं होगा। आपको सोचना, सोच के चलना पड़ेगा, ये नहीं मानेंगे तो प्लान बी क्या है और फिर प्लान सी क्या है, इस समझ रहे हो? तो वो अच्छा मैनेजर होता है। और निन्यानवे परसेंट मैनेजर्स ISKCON में ऐसे ही हैं जो सोच के चलते हैं हमारी सब सुनेंगे, जैसे कि वो भगवान है और जैसे कि आ, आ, जैसे कि वो महान है और सबको उनके चरणों में आके सब बात ही माननी है। एक एक गुरु भी नहीं सोच सोच सोचता, अच्छा गुरु भी नहीं सोचता कि शिष्य मेरी सुनेंगे। गुरु की तो सुनते हैं ना शिष्य, सुनना ही चाहिए ना। मगर एक अच्छा गुरु, अच्छा गुरु मीन्स अच्छा गुरु एंड प्रीचर, वो कभी भी नहीं सोचेगा मेरी शिष्य मेरी सुनेंगे, वो हमेशा सोचेगा कि शिष्य मेरी नहीं सुनेंगे। इसलिए शिष्यों को इस तरह वो इंस्ट्रक्शंस देता है कि वो मना मना नहीं कर पाए, क्योंकि मना करेंगे तो उनको ऑफेंस लगेगा, वो भी तो है, तो उनको अपराध से भी बचाना है कि मना ना करें। तो इस तरह आदेश देंगे कि वो मना ना कर पाए। इसलिए कभी कभी जो लीडर्स गुरु होते हैं वो या तो तो तो, तो ऑर्डर नहीं दे, देते वो, तो या तो वो सजेशन देंगे। तो जनरली अच्छा मैनेजर क्या करता है, हमेशा रिक्वेस्ट करता है, ऑर्डर नहीं देता कि आप प्लीज़ ऐसा कर सकते हैं। वही नहीं कहेगा तुम्हें ये तेरी प्रसाद की ड्यूटी है, no, that's a stupid manager. वो कहेगा आप ये कर सकते हैं। उसी उससे फ़ायदा है, उससे फ़ायदा ये कि एक लीडर का सेवा भाव भी बना रहता है, वरना स्वामी भावना आ जाएगी, और वो फ्रस्ट्रेट भी नहीं होगा क्योंकि हम कह रहे हैं आप कर सकते हैं। अगर वो मना कर देगा तो हमने रिक्वेस्ट ही की है, हमें पता है कि वो माने ना माने पता नहीं, उसका इंडिपेंडेंट माइंड है, हमारे पास प्लान बी भी है, हम दूसरे से कह देंगे या आप कर सकते हैं नहीं कर सकते हैं। और तीसरी बात है कि अगर हम इस तरह बोलेंगे तो सामने वाला मना नहीं कर पाएगा। ये स्ट्रैटेजी है, मना ही नहीं कर सकता। अगर आपने अगर आपने ऑर्डर किया तो शायद मना भी कर जाए।
तो तो एक लीडर जो ऑर्डर कर रहा है उसकी स्ट्रैटेजी गलत है, उसको दो लोग मना कर देंगे, तीन लोग मना कर देंगे। वो कहेंगे यार हम पे ऑर्डर चला रहे हैं, आप सोच रहे हो कि मैं सीनियर हूँ, मुझे कैसे मना कर दिया, मगर रियलिटी तो है कोई सीनियर नहीं है। मैनेजमेंट ऐसे चलता है नहीं कि लोग मुझे सीनियर नहीं मानते और ना मैं सीनियर हूँ भक्ति में अपने आप को, तो इसलिए that's a very good manager, वरना फ्रस्ट्रेट हो गए बहुत ज़्यादा, बहुत ज़्यादा फ्रस्ट्रेट हो गए। हम तो ऐसी मैनेजमेंट करते हैं ये सोच के कोई नहीं सुनेगा, मतलब मैं भी मैं भी सोच के मैं मतलब मैनेजमेंट लेवल पे, मतलब मैं मान के चलता हूँ कि ना अखिलेश्वर सुनेगा, ना सुविलास सुनेगा, ना गोकुल सुनेगा, ना भरत सुनने वाला है, ना अनुत्तम सुनने वाला है, ना आप लोग सुनोगे, कोई नहीं सुनेगा, कोई भी नहीं सुनने वाला। तब बैठ के हम सोचते हैं अब भगवान का काम कैसे कराना है जब कोई नहीं सुन रहा, तो अब इनको किस तरह बोलना है कि ये सुनने में मजबूर हो जाए। अब मैं डांट के बोलूँगा तो तो और उल्टा होगा, और दस बार बोलूँगा साले तू सुनता ही नहीं यार <laughs> तो वो भी सोचेगा अब तो कभी नहीं सुनूंगा मैं। कोई परमहंस थोड़ना है कि द्वेष की वो कि फ्रस्ट्रेशन से और द्वेष से मुक्त है, ऐसा कोई नहीं। हमें लगता है मगर ऐसा नहीं है। उसके माइंड में भी चीज़ें आएंगी और वो फिर एंटी होगा या तो दूर रहने लगेगा मुझसे, यही होगा और क्या होगा। सो, अगर मैं चतुर हूँ, वाइज होना पड़ता है भगवान का काम कराने के लिए, क्लेवर, जैसे कृष्णा वाइज है। सो मैं क्या करूँगा, <laughs> मैं रिक्वेस्ट करूँगा, है नहीं कि मुझे पता ही नहीं सुनेगा, तो मैं रिक्वेस्ट करूँगा क्या प्रभु जी आप ये कर सकते हैं। तब इस तब तब इनको मानना पड़ेगा, क्योंकि एक पॉइंट ऑफ मैं सीनियर भी हूँ ना, कहेंगे प्रभु जी तो रिक्वेस्ट ही कर रहे हैं यार, you know कोई भी इंसान अच्छा इंसान तो मान ही लेगा कि यार रिक्वेस्ट ही कर रहे हैं, चलो कर लेते हैं, इतने अच्छे हैं, हमसे रिक्वेस्ट कर रहे हैं तो हमें करना चाहिए। ये मैनेजमेंट होता है। इसलिए अगर मैनेजमेंट में कोई कुछ नहीं कर रहा तो गलती आपकी है, मैनेजर की गलती है, लोगों की गलती नहीं है। मैनेजर एक प्रॉब्लम प्रॉब्लमेटिक सिचुएशन है, उसको मैनेजमेंट नहीं करना आता। कृष्णा एग्जैक्टली ऐसे ही है। अभी आगे क्वालिटी आएगी, मैं बताऊंगा एक दो अगर टाइम होगा क्वालिटी। ये क्वालिटी कृष्णा बेस्ट मैनेजर है, आएगा। और कृष्ण भगवान भी ऐसे ही करते हैं, हमेशा रिक्वेस्ट करके बोलते हैं, अब हमेशा हंस के बोलेंगे।
और अपना काम निकलवा लेते हैं। एक्चुअली काम ही निकलवाना है ना हमें, भगवान का काम होना चाहिए ना। और अगर हमारे बेवकूफ़ी कैसे भगवान का काम रुक रहा है तो किसको अपराध लग रहा है? हमें, कि हम करवा ही नहीं पा रहे काम। सो, हमें भगवान का बिजनेस बढ़ाना है, काम करवाना है, प्रीचिंग करानी है, तो उसके लिए we have to be clever like Krishna, that's all. तो मैं बता रहा हूँ कि सारी ये क्वालिटीज़ पढ़ के ना भगवान की आप में भी गुण आने लगेंगे, और फिर आपको लोगों को सही से गाइड कर सकते हो, लोगों को सही से मैनेज कर सकते हो आप, और भगवान का काम करा सकते हो। बेसिकली भगवान का काम होना चाहिए, नहीं बाकी हम तो बाकी यहाँ पे दस लोग आए मर के चले जाएंगे, हम भी चले जाएंगे, काम नहीं हुआ भगवान का तो प्रोजेक्ट फेल है। हम चाहे रोते रहें चाहे चिल्लाते रहें, हम फेलियर हैं भगवान की नज़र में, क्योंकि भगवान कहेंगे ठीक है तुम बहुत अच्छे डिवोटी थे और तुम फ्रस्ट्रेट हो रहे थे कि कोई कुछ नहीं कर रहा, बट मेरी नज़र में तुम फेल हो, क्योंकि मेरा काम कहाँ है? क्या हुआ? कुछ भी नहीं हुआ। So you need to be clever like. इसके बाद क्वालिटी आएगी दक्ष, पॉइंट है, कल ही बताऊंगा। एनीवे, Hare Krishna, Srila Prabhupada कीजिए। कुछ पूछना कुछ कहना है? I am done.
अ, प्रभु जी, जब अ, भगवान गए थे वसुदेव जी से नंद बाबा के घर में, तो सब कुछ किसी को नहीं पता था कि भगवान जा रहे हैं। तो फिर बाद में ये चीज़ रिवील,
कहाँ गए थे?
जब जब वसुदेव जी छोड़ के छोड़ने गए थे कृष्णा को, तो किसी को नहीं पता था।
हाँ, किसी को नहीं पता था।
तो बाद में ये सब रिवील कैसे हुआ? अक्रूर जी को किसने बताया? और फिर नंद बाबा और
अक्रूर जी को अंदर ही अंदर ही पता है वो भगवान है,
तो फिर नंद बाबा यशोदा यशोदा में मतलब उन, उनकी बात को एक्सेप्ट कैसे कर लिया कि आप सच बोल रहे हो, मतलब ये मतलब
उनको थोड़े ना बताया भगवान है। अक्रूर जी तो बहाना लगाया था कि भाई वहाँ पे बड़ा फेस्टिवल हो रहा है, कृष्ण बलराम को इनवाइट कर रहे हैं,
हम्म।
बस इतना था बस। उन्होंने वो वो कैसे कन्विंस कर देंगे भगवान है, इम्पॉसिबल है।
नहीं मतलब उनको कैसे पता लगा कि ये नंद बाबा यशोदा मैया के बेटे नहीं हैं, ये वसुदेव जी के बेटे हैं? तो
उनको नहीं पता था वसुदेव के बेटे, वो बाद में रिवील हुआ है।
वो कैसे रिवील हुआ?
वो जब लड़ाई बड़ाई हो गई सब, तो कृष्ण बलराम ने खुद ही बता दिया, वो वसुदेव ने बता दिया कि मेरे बेटे हैं, क्योंकि जब लड़ाई हुई सब मर गए, कंस भी मर गया, तो उस टाइम तो उस टाइम नंद बाबा यशोदा माँ भी आए हुए थे टैक्स देने के लिए कंस को, वो भी पीछे से आ गए थे।
हाँ। हम्म। हम्म हम्म।
तो फिर उसके बाद जब ख़त्म हो गया तो नंद बाबा यशोदा माँ ने कहा चलो, तो वसुदेव ने कहा कहाँ चलो भाई <laughs> नंद बाबा से।
ये तो मेरा बच्चा है। उन्होंने सब बता दिया कि भैया ऐसे हुआ था, हमारे पैदा हुआ था, हमने तो एक्सचेंज किया था आपसे, और सब सारी वो सीक्रेट खुल गई। तभी तो नंद बाबा कुछ कर नहीं पाए। फिर उन्होंने कहा अब क्या करूं मैं, तो उन्होंने कहा कृष्ण कृष्ण अब कैसे कैसे बोलूं मैं, तुम चलो, क्योंकि अब तो एक कॉम्प्लेक्स सिचुएशन हो गई, तुम तो उनके बच्चे हो। और देवकी ने कहा कि मैं तो ग्यारह साल अपने बच्चे से दूर ही रही कंस के डर से, कि कंस मर गया ना तो सीक्रेट रिवील हो गई। तो उन्होंने कहा अब मुझे तो अपने बच्चे को अपने पास रखना है, मैं तो पागल हो जाऊंगी। तो फिर कृष्ण भगवान ने कहा कि ये तो बहुत कॉम्प्लेक्स सिचुएशन है। भगवान ने कहा नंद बाबा से आप जाइए, क्योंकि अभी मैं आ नहीं सकता, कि ग्यारह साल बाद अब उसको भी तो वात्सल्य रस चाहिए माँ को, अभी तो उसको डर हटा है, अभी खुली है, ये ये मर जाएंगे। तो नंद बाबा को किसी तरह बोल के मैं आऊँगा वापस, वापस भेज दिया। That's that happen.
और प्रभु जी जब अक्रूर जी को भगवान से सेपरेट होना पड़ा तो उनको तो अंदर से रिवील ही होगा ना कि आ, मेरे से ये अपराध हो गया, मैंने मतलब गोपियों को और सखाओं को सांत्वना।
उनको पता नहीं लगा उस टाइम, पता लगा था तो काम कर आश्वासन दे देते उनको। एक्चुअली उनको पता नहीं लगा, बड़े टेंस थे माइंड में, टेंशन थी ना, कृष्ण बलराम को ले जा रहा हूँ मैं कंस के वहाँ, और वो कुछ ट्रैप व्रैप बनाएगा। तो उनको पता भी था भगवान है, बट उनको ये भी, मगर फिर भी उनको डर भी था, मतलब उनका पूरा ऐश्वर्य भाव नहीं है, ऐश्वर्य माधुर्य मिक्स्ड है, मथुरावासी है ना, तो उनको डर भी था, ये भी पता था भगवान है, एक्सट्रीम टेंशन थी, ये भी पता था कि मैं गलत कर रहा हूँ, कृष्ण राम को मौत के कुएं में ले जा रहा हूँ मैं, मगर कुछ कर भी नहीं सकते अक्रूर जी। कंस ने कहा भैया या तो तुम लेके आओ या मैं मार दूंगा, दो ही ऑप्शन है तुम्हारे पास। तो अक्रूर ने कहा अब तो कुछ हो ही नहीं सकता। He was extreme tension, उनका दिमाग काम नहीं कर रहा था, तो वो भूल ही गया आश्वासन देना गोपियों को, मतलब क्योंकि वो चाहते थे भाई जल्दी निकलो यहाँ से। चक्कर ये हो गया कि वो गए, नंद बाबा रो रहे हैं, यशोदा माँ रो रही है, सब उनका रोना उनको सहन नहीं हो रहा। तो वो रात को पहुंचे, उन्होंने कहा भैया बैग पैक करो, जितना बात करेंगे उतना बात लिपटती जाएगी ना, और नहीं जा पाएंगे कृष्णा। कृष्णा भी बड़े दुखी हैं, वहाँ पे भी दुख हो रहा है। उन्होंने कहा बैग पैक करके रखना। सुबह उठे जल्दी से अपनी संध्या वंदन की और सब बस उठ ही रहे थे, उन्होंने कहा चलो भी आ जाओ, पैक the bag, रथ पे आओ चलते हैं, बस ये हुआ। और जल्दी से ले गए, जितना रुकते उतना मुश्किल था उनके लिए ले जाना। एग्जैक्टली आधे लोगों को तो पता भी नहीं लगा कि कृष्णा जा रहे हैं। सुबह सुबह पता लगा जब रथ की आवाज़ आई तो इमीडिएटली न्यूज़ फैली, कृष्णा जा रहे हैं जा रहे हैं, ये क्या हो गया, हमें तो पता भी नहीं लगा। और रात ही रात पता नहीं क्या हो गया, गोपियों को वहाँ पे पता लगा, वो जल्दी जल्दी भागे भागे आई, जब तक आई वो जा ही रहे थे वो, और पूरी फुल स्पीड पे वो तो भगा के ले गए <laughs> वो तो वरना वहाँ से ले जा ही नहीं सकते थे। सो ये हो गया, तो उनका अपनी प्रॉब्लम थी वहाँ, वो कर नहीं पाए वो।
ओके, जय Hare Krishna, Srila Prabhupada की जय।